Hello दोस्तों, कैसे हैं आप सब। तो ये है BOAT WATCH MYSTIQ जो कि अभी न्यूली लॉन्च हुई है और मैं इसको दो तीन दिन से यूज़ कर रहा हूँ। मेरा कैसा एक्सपीरियंस रहा वो सब आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ। तो आज इस वीडियो में इसकी unboxing करेंगे, देखेंगे बॉक्स में क्या क्या मिलता है और एक डिटेल्ड Review होने वाला है। तो वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को SCBRIBE कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस करके ऑल कर दें ताकि ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो आप लोगों को आगे भी मिलती रहे। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर आपको काफ़ी यूनिक प्रकार का बॉक्स मिल जाता है। ऊपर साइड में बोट का लोगो है, वॉच माइस्टिक इसका नाम है और वॉच की डिज़ाइन बनी हुई है। बाकी यहाँ पर आपको कुछ फीचर्स भी मेंशन किए गए हैं और बैक साइड की बात करें तो यहाँ पर भी हाईलाइटेड फीचर मेंशन किए गए हैं और यहाँ पर लिव ऑन द एज की टैगलाइन यूज़ की गई है। तो फटाफट से बॉक्स को ओपन करते हैं और देखते हैं कि बॉक्स में क्या-क्या मिलता है। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको एक कैटलॉग मिल जाता है, जैसा कि बोट के सभी प्रोडक्ट में मिलता है। उसके बाद आपको वारंटी कार्ड मिल जाता है और इस वॉच में आपको वन ईयर की वारंटी मिल जाती है। उसके बाद यहाँ पर आपको यूज़र मैनुअल मिल जाती है जिसको आप पढ़ सकते हैं कि किस तरह से वॉच को यूज़ करना है और पेयर करना है। बाकी यहाँ पर आपको क्यूआर कोड भी मिल जाता है जिसको स्कैन करके आप एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको U S B A to magnetic cable मिल जाती है जिससे आप वॉच को चार्ज कर सकते हैं और कुछ इस तरह से वॉच रखी हुई मिल जाती है। तो इसको निकालते हैं और फिलहाल रखते हैं साइड में। और यहाँ पर आपको एक स्टिकर भी मिल जाता है जिसको आप कहीं भी चिपका सकते हैं। तो कुल यही कंटेंट मिलते हैं बॉक्स में। अब आते हैं वॉच की तरफ। तो अब वॉच को ऑन करते हैं और फ़ोन से पेयर करते हैं और यहाँ पर मैं इसके क्यूआर कोड को स्कैन करने वाला हूँ क्योंकि बोट में अलग-अलग वॉच में अलग-अलग एप्लीकेशन का सपोर्ट मिलता है। तो यहाँ पर आपको बोट माइस्टिक एप्लीकेशन का सपोर्ट मिल जाता है और ये चीज़ मुझे बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती है कि बोट जितनी वॉच लॉन्च करती है उतनी ही एप्लीकेशन भी लॉन्च कर देती है। तो देखते हैं कैसी एप्लीकेशन रहती है, बाकी फटाफट से इसको पेयर करते हैं। तो वॉच पूरी तरह से सेटअप हो चुकी है, अब मैं इसको यूज़ करने वाला हूँ। उसके बाद मेरा कैसा एक्सपीरियंस रहा वो सब आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ। सबसे पहले इस वॉच की बिल्ड क्वालिटी और डिज़ाइन की बात करें तो यहाँ पर आपको कुछ इस तरह की डिज़ाइन मिल जाती है जो कि काफ़ी अच्छी लगती है, बट मुझे उतनी प्रीमियम इसकी डिज़ाइन नहीं लगी। तो डिज़ाइन यहाँ पर आपको ओके मिल जाती है। बिल्ड की बात करें तो यहाँ पर आपको मेटालिक बिल्ड मिल जाती है, तो बिल्ड क्वालिटी काफ़ी सॉलिड है और यहाँ पर आपको स्ट्रैप की क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी मिल जाती है। तो ओवरऑल वॉच की बिल्ड क्वालिटी मुझे काफ़ी सही लगी और इसका जो वेट है वो है 55 ग्राम, तो थोड़ा सा हैवी है और थोड़ा सा बल्कि है। तो अगर आप देर तक पहनती हैं तो आपको फील नहीं होगा, बाकी अगर आप पहले पहली बार पहनेंगे तो थोड़ा सा आपको फील हो सकता है। इसमें आपको 1.57 इंचेस की एच डी डिस्प्ले मिल जाती है, तो डिस्प्ले की क्वालिटी अच्छी है, डिस्प्ले शार्प है, बट ब्राइटनेस की बात करें तो काफ़ी कम ब्राइट डिस्प्ले मिलती है। अगर आप आउटडोर में इसको यूज़ करेंगे तो आपको दिक्कत हो सकती है, तो डिस्प्ले उतनी ज़्यादा ब्राइट नहीं है। बाकी डिस्प्ले की बेजल की बात करें तो देख सकते हैं ऊपर साइड में लेफ्ट और राइट में भी काफ़ी ज़्यादा बेजल मिलते हैं और नीचे साइड की बात करें तो भाई काफ़ी ज़्यादा बेजल दिया गया है यहाँ पर। तो डिस्प्ले में काफ़ी मोटे मोटे बेजल देखने को मिलते हैं जो कि बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते हैं। तो इस टाइम जहाँ पर 2000 की वॉच में भी आपको फुल डिस्प्ले मिल जाती है, बट यहाँ पर बोट ने 3000 में भी फुल डिस्प्ले आपको नहीं दी, तो ये चीज़ मुझे बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगी। और इसके डिस्प्ले की क्वालिटी जैसा कि मैंने बताया कि ब्राइटनेस उतनी ज़्यादा नहीं मिलती है, तो डिस्प्ले मुझे उतना अच्छा नहीं लगा इसका। इसमें ऑटो ब्राइटनेस का फीचर भी मिल जाता है, बट वो भी उतने अच्छे से वर्क नहीं करता है। अभी आप देख सकते हैं मैं अंधेरे में हूँ और यहाँ पर मैं ऑटो पर क्लिक करता हूँ तो ब्राइटनेस लेवल 4 पर चला जाता है और यही चीज़ मैं ब्राइट एरिया में भी करता हूँ तो भी 4 पर ही जाता है। तो इसका जो ऑटो ब्राइटनेस है वो उतने अच्छे से वर्क नहीं करता है। बाकी वॉच फेस की बात करें तो यहाँ पर काफ़ी अच्छा काम किया गया है। इसमें आपको बिल्ट इन 13 वॉच फेसेस का सपोर्ट मिल जाता है, तो काफ़ी सारे वॉच फेस आपको वॉच में ही मिल जाते हैं और काफ़ी अच्छे अच्छे वॉच फेस दिए गए हैं।
बाकी काफ़ी सारे ऐसे वॉच फेस है जिसको आप टैप करके कलर भी चेंज कर सकते हैं, तो ये चीज़ भी मुझे काफ़ी सही लगी। और एप्लीकेशन की बात करें तो वहाँ पर आपको 86 वॉच फेसेस का सपोर्ट मिल जाता है, तो कुल मिलाकर आपको 100 प्लस वॉच फेसेस मिल जाते हैं वॉच में। और कस्टम वॉच फेस की बात करें तो यहाँ पर भी आपको काफ़ी सारे कस्टमाइजेशन के फीचर्स मिल जाते हैं और आप अपने हिसाब से वॉच फेस को कस्टमाइज़ कर सकते हैं, क्रिएट कर सकते हैं और अपने फोटो को भी वॉलपेपर की तरह लगा सकते हैं। तो वॉच फेस के मामले में काफ़ी अच्छी वॉच है। बाकी इसमें आपको रेस्ट टू वेक फंक्शन भी मिल जाता है और काफ़ी फास्ट रिस्पॉन्स देता है। जैसे आप हैंड को ट्विस्ट करेंगे इसकी डिस्प्ले ऑन हो जाएगी। आते हैं फिटनेस वाले फीचर्स की तरफ, तो यहाँ पर आपको 17 स्पोर्ट्स मोड देखने को मिल जाते हैं, जिसमें वॉकिंग, रनिंग, साइकिलिंग और भी काफ़ी सारे मोड्स दिए गए हैं। और यहाँ पर आपको स्विमिंग का भी मोड मिल जाता है, क्योंकि इस वॉच में आपको थ्री एटीएम का सर्टिफिकेशन मिल जाता है, तो ये स्विमिंग के लिए आइडियल है और इसको आप पहनकर स्विमिंग कर सकते हैं। बाकी एक चीज़ मुझे काफ़ी वियर्ड लगी, इसके बॉक्स में आपको फाइव एटीएम का सर्टिफिकेशन लिखा हुआ मिलता है, जबकि आप Amazon पर जाएंगे या फिर बोट की वेबसाइट पर जाएंगे तो वहाँ पर थ्री एटीएम लिखा हुआ मिल जाता है। तो अब कौन सच है कौन झूठ है वो बोट ही को बताए। बाकी इसके पैडोमीटर की एक्यूरेसी की बात करें तो काफ़ी एक्यूरेट रिजल्ट आते हैं। सबसे पहले मैंने 100 स्टेप्स लिए और इसने 104 काउंट किए। उसके बाद मैंने 150 स्टेप्स लिए और इसने 157 काउंट किए और तीसरी बार मैंने 200 स्टेप्स लिए और इसने 205 काउंट किए। तो रिजल्ट काफ़ी एक्यूरेट आया इसका। उसके बाद यहाँ पर आपको हार्ट रेट का फीचर मिल जाता है और इसके हार्ट रेट की एक्यूरेसी भी मुझे काफ़ी ज़बरदस्त लगी। यहाँ पर मैंने ऑक्सीमीटर के साथ इसको कंपेयर किया तो रीडिंग बिल्कुल मैच कर रही थी। सबसे पहले मैंने नॉर्मली चेक किया, उसके बाद मैं दौड़ कराया और दोबारा चेक किया तो भी रीडिंग इसकी मैच कर रही थी। तो हार्ट रेट की एक्यूरेसी मुझे काफ़ी सही लगी इसकी। उसके बाद यहाँ पर आपको एस पी टू का फीचर भी मिल जाता है और इसको भी मैंने चेक किया तो रीडिंग बिल्कुल मैच कर रही थी, बट आप किसी भी वॉच पर रिलाई नहीं कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर आपको अलग से सेंसर मिल जाता है एस पी ओ टू का, तो इस वॉच में आपको एस पी ओ टू वाला फीचर रियल मिलता है। उसके बाद इस वॉच में आपको ब्रीथिंग एक्सरसाइज का फीचर भी मिल जाता है, तो इनहेल एक्सहेल करके आप अपनी ब्रीथ को स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। और यहाँ पर आपको स्ट्रेस मॉनिटरिंग का फीचर भी मिल जाता है, बट ये उतना एक्यूरेट नहीं होता है। बाकी यहाँ पर आपको एक यूनिक फीचर मिल जाता है जिसको काफ़ी ज़्यादा हाईलाइट किया गया है। यहाँ पर आपको एनिमेटेड वर्कआउट कोच मिल जाता है, तो एनिमेशन की मदद से आप काफ़ी सारे वर्कआउट कर सकते हैं। तो ये फीचर मुझे काफ़ी इंटरेस्टिंग लगा। अदर फीचर्स की बात करें तो यहाँ पर आपको इवेंट का फीचर मिल जाता है, तो उसके लिए आपको एप्लीकेशन में जाना पड़ेगा, तभी आप इवेंट को सेट कर सकते हैं। उसके बाद स्टॉप वॉच और टाइमर का फीचर मिल जाता है और यहाँ पर आपको म्यूजिक कंट्रोल का फीचर भी मिल जाता है, तो इस वॉच की मदद से फ़ोन की म्यूजिक को कंट्रोल कर सकते हैं। और यहाँ पर आपको वॉल्यूम कम और ज़्यादा करने का फीचर भी मिल जाता है। बाकी यहाँ पर आपको इस वॉच में कंपास का फीचर भी मिल जाता है, जो कि मुझे काफ़ी ज़बरदस्त लगा, क्योंकि इस प्राइस रेंज में किसी भी वॉच में ये फीचर देखने को नहीं मिलता है और ये फीचर इस वॉच में मिल जाता है और काफ़ी अच्छे से वर्क करता है। आते हैं नोटिफिकेशन पे, तो यहाँ पर आपको कॉल के और मैसेज के नोटिफिकेशन मिल जाती है। कॉल को आप रिजेक्ट कर सकते हैं और कुछ भी नहीं कर सकते हैं। वहीं मैसेज की बात करें तो मैसेज को आप पढ़ सकते हैं, बट रिप्लाई करने का ऑप्शन नहीं मिलता है। और मैसेज के लेंथ की बात करें तो देख सकते हैं आपको अच्छी खासी लेंथ मिल जाती है, बट यहाँ पर आपको हिंदी का सपोर्ट नहीं मिलता है। तो अगर कोई हिंदी में मैसेज करता है तो ब्लैंक आएगा, कुछ भी लिखा हुआ नहीं आएगा। कनेक्टिविटी की बात करें तो यहाँ पर आपको ब्लूटूथ फाइव पॉइंट ओ का सपोर्ट मिल जाता है और इसकी कनेक्टिविटी काफ़ी अच्छी है, मुझे कोई भी इशू देखने को नहीं मिला।
बाकी ऐप सपोर्ट की बात करें तो यहाँ पर भी आपको हर बार की तरह न्यू एप्लीकेशन का सपोर्ट मिल जाता है, जिसका नाम है BOAT MYSTIQ. और इसकी एप्लीकेशन को ओपन करते हैं तो सबसे पहले पेज पर जाएंगे तो आप जो जो एक्टिविटी करेंगे उसके रिकॉर्ड्स को देख सकते हैं। उसके बाद दूसरे पेज पर जाएंगे तो यहाँ पर भी आपको काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। सबसे पहले यहाँ से वॉच फेस को चेंज कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ से आप अलार्म सेट कर सकते हैं। वॉच में आपको अलार्म का फीचर नहीं मिलता है, बट एप्लीकेशन की मदद से आप सेट कर सकते हैं। उसके बाद स्मार्ट रिमाइंडर, सेडेंटरी रिमाइंडर और यहाँ पर आपको रिमोट कैमरे का फीचर भी मिल जाता है। उसके बाद रेस्ट टू वेक को आप ऑन ऑफ कर सकते हैं यहाँ से, और स्क्रीन ऑन टाइम को भी सेट कर सकते हैं, जबकि वॉच में ये सेटिंग नहीं मिलती है। उसके बाद चलते हैं तो यहाँ पर आपको काफ़ी सारे सेटिंग मिल जाती है, जैसे कि वेदर को आप सेट कर सकते हैं। और वॉच में वेदर का फीचर नहीं मिलता है, बट जब आप टॉगल बार को ओपन करते हैं तो वहाँ पर वेदर शो होता है। उसके बाद यहाँ पर आपको वाइब्रेशन की इंटेंसिटी घटाने बढ़ाने का फीचर भी मिल जाता है, तो वो सब आप सेट कर सकते हैं। उसके बाद लास्ट में जाते हैं प्रोफाइल में, तो यहाँ से आप अपनी प्रोफाइल बना सकते हैं और अपना गोल सेट कर सकते हैं। तो एप्लीकेशन मुझे अच्छी लगी है, ठीक ठाक आपको एप्लीकेशन मिल जाती है। इसमें आपको काफ़ी अजीब सा यूआई देखने को मिल जाता है, जो कि मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आया। सबसे पहले ऊपर से स्वाइप डाउन करेंगे तो यहाँ पर आपको एक्टिविटी शो हो जाती है। उसके बाद नीचे से स्वाइप अप करेंगे तो यहाँ पर आपको क्विक टॉगल बार मिल जाता है, जहाँ से ब्राइटनेस को कम ज़्यादा कर सकते हैं, डी एन डी एक्टिवेट कर सकते हैं, टॉर्च यूज़ कर सकते हैं और सेटिंग में जा सकते हैं। बाकी देख सकते हैं यहाँ पर आपको वेदर शो हो जाता है, जबकि वॉच में वेदर का फीचर कहीं पर भी नहीं मिलता है। और इस वॉच में आपको स्लीप मॉनिटरिंग का फीचर भी मिल जाता है और इसकी एक्यूरेसी भी काफ़ी अच्छी है, बट आप स्लीप मॉनिटरिंग का डेटा वॉच में नहीं देख सकते हैं, आपको एप्लीकेशन में जाना पड़ेगा। तो यहाँ से आप स्लीप मॉनिटरिंग भी इसमें कर सकते हैं। उसके बाद नीचे जाएंगे तो यहाँ पर आपको म्यूजिक कंट्रोल का फीचर मिल जाता है, जबकि ये फीचर दूसरी जगह पर नहीं दिया गया है। लेफ्ट साइड से स्वाइप करेंगे तो यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन, उसके बाद यहाँ से आप मेन्यू में चले जाएंगे जहाँ पर आपको ये सब फीचर्स मिल जाते हैं। उसके बाद स्वाइप करेंगे तो यहाँ पर आपको स्पोर्ट्स मोड का फीचर मिल जाता है। और राइट साइड से स्वाइप करेंगे तो सबसे पहले स्पोर्ट्स मोड, उसके बाद मेन्यू और उसके बाद यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन शो होती है। डिस्प्ले पर टैप करके होल्ड करेंगे तो यहाँ से आप वॉच फेस को चेंज कर सकते हैं। बाकी वॉच फेस को सेट करने के लिए भी आपको डिस्प्ले पर टैप करके होल्ड करना पड़ेगा। तो काफ़ी अजीब सा बोरिंग सा यूआई देखने को मिल जाता है इसमें। बाकी बटन को प्रेस करेंगे तो डिस्प्ले को ऑफ और ऑन कर सकते हैं। लास्ट में आते हैं बैटरी बैकअप पे, तो इसमें कितने एमएच की बैटरी दी गई है वो कंपनी ने स्पेसिफाई नहीं किया है। बाकी यहाँ पर आपको तीन से चार दिन का बैटरी बैकअप आराम से मिल जाएगा। तो बैटरी बैकअप भी मुझे काफ़ी सही लगा इसका। तो अब आते हैं वर्डिक्ट पे कि क्या इस वॉच को लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। तो सबसे पहले बात करें प्राइस की, तो इसका प्राइस है तीन हज़ार और तीन हज़ार में आपको काफ़ी अच्छे अच्छे फीचर्स मिल जाते हैं, बट कुछ चीज़ें मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आई। तो प्रोज एंड कॉन्स की बात करें तो यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छी बिल्ड क्वालिटी मिल जाती है, जो एक्यूरेसी मिलती है वो काफ़ी तगड़ी मिलती है। उसके बाद बैटरी बैकअप काफ़ी अच्छा मिल जाता है और यहाँ पर आपको दो यूनिक फीचर मिलते हैं, एक तो कंपास है और दूसरा है एनिमेटेड वर्कआउट कोच। तो काफ़ी सारे फीचर्स आपको मिल जाते हैं। बाकी कॉन्स की बात करें तो सबसे बड़ा जो कॉन्स है इसका डिस्प्ले है। यहाँ पर आपको जो डिस्प्ले मिलता है फुल डिस्प्ले नहीं मिलता है और दूसरी चीज़ यहाँ पर आपको जो ब्राइटनेस मिलती है वो काफ़ी कम मिलती है, तो आउटडोर में आपको दिक्कत हो सकती है। तो जिन लोगों को ज़्यादा आउटडोर में यूज़ करना है तो उन लोगों के लिए वॉच बिल्कुल भी नहीं है। बाकी जिन लोगों को इंडोर में यूज़ करना है तो वो लोग इसको ले सकते हैं, इसकी एक्यूरेसी काफ़ी तगड़ी लगी मुझे। बाकी अगर आप लोगों को तीन हज़ार में दूसरी वॉच लेनी है तो आप Dizo watch to ले सकते हैं या फिर Tagg verve ultra ले सकते हैं, वो इससे बेटर वॉच है। बाकी तीनों का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप जाकर ले सकते हैं। तो बस इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद है आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you for watching.